सबको जय मसीह की। एक बार फिर से आपके सम्मुख परमेश्वर ने मुझे एक कहानी को लेकर प्रस्तुत होने का एक मौका दिया, उसके लिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद देती हूँ। और बिना वक्त गवाए चलो हम इस कहानी की ओर चलते हैं कि एक ऐसे व्यक्ति के बारे की अपने काम के लिए दर दर भटकता है और आ, काम की तलाश में घूम रहा है ये। और आपको बता दूँ कि ये एक ऐसा व्यक्ति है जिसके पुरखा लोग जो हैं वो खेती बाड़ी भी करते हैं और ये सभी खेती बाड़ी नहीं कर रहा है और ये जो है जगह जगह अपने काम के लिए घूम रहा है कि कैसे भी करके मैं काम करूँ, कुछ पैसे आ जाए और कैसे भी घर का खर्च चल जाए। तो इस तरह से वो अपना काम के लिए वो दर दर कभी दो जगह कभी तीन जगह इस तरह से वो घूम भी रहा है, लेकिन कहीं भी उसको वो जो है नहीं मिल पाता है कि कि वो अच्छे से काम करने पाए, अच्छे से उसको कुछ अर्न करने पाए, ऐसा नहीं हो पा रहा है। तो ये बहुत परेशान होके फिर सोचता है कि चलो ऐसा करता हूँ मैं, अब मैंने बहुत भटक लिया, जगह जगह दर दर की ठोकरें खा चुका हूँ मैं, तो अभी जो मेरे पास कुछ पैसा है या जो कुछ मेरे पास में संपत्ति है मैं उसको बेच कर क्यों ना एक एक ज़मीन खरीद कर सकूँ। तो ये क्या करता है कि जो भी उसके पास में होता है, एक जगह जाता है, ज़मीन को देखता है, इसको अच्छी लगती है, इसको पसंद आती है और वो उसको वहाँ से खेत को जो है वो ख़रीद लेता है, ठीक है ना। जो भी इसके पास जमा पूंजी होती है और जो उसमें कम पड़ता है तो ये कहीं और से भी ले लेता है, किसी से उधार ले लेता है और बोलता है कि जब इसमें फसल होगी तो मैं उसको वापस दे दूंगा, क्योंकि मैं तो इसमें माहिर हूँ कि मैं कर, जो ये किसानी जो करने के लिए मैं माहिर हूँ और मैं बहुत अच्छी फसल भी कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे पुरखा भी करते आ रहे हैं तो मैं देखता हूँ। तो ये क्या करता है, ये व्यक्ति उस ज़मीन को खरीद लेता है, जो भी संपत्ति जो कुछ उसके पास में होता है पूरा का पूरा देकर और किसी और से भी उधार लेकर ये उस ज़मीन को खरीद लेता है, उस खेत को खरीद लेता है। और ख़रीदने के बाद में जब वो उसके ऊपर खेती करने जाता है, जब वो हल चलाता है, सोचता है कि चलो इसको अभी मैं हल चला के और इसको उस लायक बना दूं जो कि खेती करने के लायक हो, क्योंकि हर किसान ऐसा ही करता है कि ज़मीन को उस लायक बनाता है कि वो खेती करने पाए। तो ये जहाँ पे भी वो हल लगाए या फावड़ा लगाए तो वहाँ पे पत्थर ही पत्थर निकल रहे थे। जहाँ पे भी, जिस भी कोने में जाए वो पत्थर, जिस भी कोने में जाए वो पत्थर, जहाँ वो फल वो फावड़ा चलाए, जहाँ पे भी वो खोदे, खोदने से उसको पत्थर ही पत्थर लग रहे थे। अब ये क्या हो रहा था, दिन पर दिन परेशान हो रहा होता जा रहा था। जैसे ही खोदता हुआ पत्थर निकलते ये बहुत परेशान हो गया, ये रोने लगा, ये तकलीफ होने लगी, इसको परेशानी होने लगी, मैं क्या करूँ, क्योंकि जो ज़मीन मैंने खरीदी वो तो किसी के किसी चीज़ के लायक ही नहीं, वो तो पत्थर है वहाँ पे, मैं क्या करूँ। अब तो ये क्या होने लग गया, दिन पर दिन ये और चिंता में और, और इसको चिंता होने लगी, ये घबराहट में होने लग गया कि अब मैं क्या करूँ। घर परिवार इसका ये लोग बैठ के रोने लग गए कि अब हम करें क्या, क्योंकि जो हमारे पास था वो तो सब कुछ दे दिया, अब जिससे उधार लिया उसको भी मुझे वापस देना है, तो मैं अभी कुछ नहीं कर सकता। अभी मुझे मेरे पास में सिर्फ मरने के अलावा कुछ भी नहीं है। मुझे लगता है कि मुझे और मेरे परिवार को क्या कर लेना चाहिए, आत्महत्या कर लेनी चाहिए। यानी इस ये व्यक्ति इस मुकाम तक पहुंच जाता है कि इसको हत्या कर, अपनी आत्महत्या करने का भी एक निर्णय पे पहुंच जाता है। और ऐसे करते करते ये बिल्कुल बिल्कुल दिन पर दिन दिन पर दिन ये जो है परेशानी में, ये दुख में, तकलीफ़ में, ये दिन पर दिन ये होता जा रहा है, होता जा रहा है। ऐसे करते करते ये क्या हुआ, एक समय में ये सोचा कि आज तो मुझे लगता है कि अब मैं अपने, और ये निर्णय उसके जीवन में उसने लिया कि मैं आज अपने जीवन को अंत कर दूंगा। क्यों? क्योंकि आज मैं मेरे बच्चे को खाना भी नहीं दे सकता, आज मैं मेरी पत्नी को वो दे सकता जो उसको देना चाहिए। और ये बैठा बैठा रास्ते में ऐसे ही बस सोचे जा रहा था, सोचे जा रहा था, और ये पूरे उसने एक निर्णय ले लिया। तभी पता है क्या हुआ, एक ऐसा व्यक्ति जो उसका एक ऐसा पुराना दोस्त जो बहुत पुराना है, और वो उस टाइम में उसको देखा है कि अरे ये तो कैसे बैठा है, ये शायद वही है। तो उसके पास जाता है और बोलता है अरे दोस्त तुम कैसे बैठे हो। तो इस अपना इसने अपना चेहरा की लगा के गौर से देखा और उस अरे दोस्त तुम ऐसे हालत तुम्हारी क्यों है, क्या हुआ। तो ये उससे पूछता है, वो उससे इस, वो व्यक्ति जिसका दोस्त पुराना है वो इससे पूछता है, इसके साथ इस साथ में घटना घटी थी पूरी बताता है। और बताने के बाद उसका दोस्त बोलता है कि चल एक बार मुझे भी वो खेत दिखा दे, मैं भी देखूँ ऐसा कैसा खेत है जहाँ पे पत्थर ही पत्थर है। तो ये उसको लेके जाता है और ज़मीन को देखता है। तो जब उसके ज़मीन, जब ये ये दोनों व्यक्ति जब वहाँ पहुँचते हैं और ये होता है, ये बहुत गौर से सब कुछ देख रहा होता है। देखने के बाद उसने एक पत्थर उठाया और जब वो पत्थर हाथ में लेके उसकी जब देखा तो वो चकित रह गया, बिल्कुल चकित रह गया। और इतना चकित रह गया वो एकदम से उसके फेस पे जैसे कि उसके चेहरे के ऊपर एक चमक आ गई। और उसने बोला कि यार तेरे को पता है कि तू कहाँ खड़ा है? वो बोलता है यार मुझे पता है कि मैं कहाँ खड़ा हूँ, मैं एक ऐसी जगह खड़ा हूँ जहाँ पे सिर्फ मुझे मौत के अलावा और कुछ नहीं। तो जानते उसका दोस्त क्या बोलता है, मेरे दोस्त, मेरे प्रिय दोस्त, अगर जब तूने ज़मीन खरीदी थी और इस ये ज़मीन तेरे पास थी तो कम से कम उसको जांच तो लिया होता, उसे उस पर ध्यान तो किया होता, ये है क्या। अरे मेरे दोस्त तेरे पास में पूरा का पूरा खजाना है। तो बोलता खजाना मेरे पास? मेरे पास क्या खजाना है, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। तो बोलता है देख मेरे प्रिय दोस्त, मेरे मित्र, ये जो पत्थर है ना ये ऐसा वैसा पत्थर नहीं है। तो जहाँ खड़ा है ये हीरे की पूरी की पूरी हीरे हैं, यहाँ पर कोहिनूर हीरे टाइप से इतने बड़े बड़े पत्थर हैं, ये पत्थर नहीं है।
ये हीरे हैं, जब इनको तरह अभी तो इनके ऊपर मिट्टी लगी है, थोड़ा साफ किया जाए तब को पता चलेगा कि तू कहाँ है। तो वो बोलता है नहीं यार तू मजाक कर रहा है। बोले नहीं नहीं मैं मजाक नहीं करूँ, देख तो सही। उसने उसको उठा के देखा, उसको बहुत गौर से जब उसको देखा, उस पर ध्यान किया और उस पत्थर पे अपना पूरा का पूरा ध्यान जब केंद्रित किया, तब उसको समझ में अरे नहीं, मैं कैसे रो रहा था, मैं कैसे दर दर भटक रहा था, मैं कैसे परेशान हो रहा था, जबकि मेरे पास तो सब कुछ था, सब कुछ मेरे पास में है, सब कुछ, और इतना कुछ कि वो उधार लेने की जगह लोगों को अपने पास से पैसा दे सके। तब उसे पहली बार ये बात समझ में आई कि जो मेरे पास था उसको मैं एक बार तो देख लेता। ये पूरा खजाने से भरा जो एक ज़मीन मेरे पास में थी, मैं इसको एक बार तो मैं समझ जाता, देख तो लेता। तो मेरे प्रिय, मैं आपको इसका आत्मिक अर्थ बताती हूँ। ये किसान, ये व्यक्ति कोई और नहीं, आप और मैं हैं। ये आप और मैं हैं, कोई और नहीं। वो आपका वो प्रभु का दास है जो तुम्हें पहली बार जब तुम्हें मिलता है और मिलने के बाद में आपकी समस्या को देखकर आपको उस खजाने की ओर लेके जाता है। वो खजाना आपके पास में भी है और मेरे पास में भी है, लेकिन हम क्या करते हैं, उस खजाने को उठा के साइड में रख देते हैं। लेकिन मेरे प्रियो, मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो खजाना है ना, जिसको हम Pavitra Shastra बोलते हैं, जिसको हम Bible बोलते हैं, ये पूरा खजाने से भरा। आप इसको घर में रख कर दर दर भटकते रहो, दर दर घूमते रहो, आपको कहीं शांति नहीं मिलेगी, कहीं सुकून नहीं मिलेगा, बहुत सी बातों का आपको जवाब नहीं मिलेगा, बहुत से लोगों को आप जवाब दे नहीं पाओगे, पूरे के पूरे शैतान के जाल में फंसे हुए रहोगे। लेकिन मेरे प्रियो, मैं आपसे एक वादा करती हूँ, ये जो आपका जीवता वचन, जो ये जो परमेश्वर का जीवता वचन जो आपके पास में है, आप इसको खोल के तो देखिए, इसको पढ़ के तो देखिए, ये खजाने से भरा हुआ है। ये आपके घर में ज़रूर है, ज़रूर आपके घर में है, और नहीं है तो मैं आपसे मैं आपसे विनती करती हूँ कि जाके इसको खरीद लीजिए और फिर आप इस पर मनन कीजिए, इस पर ध्यान कीजिए, सारी बातें आपको इसमें मिल जाएंगी, सारी हर एक बात का जवाब आपको इसमें मिल जाएगा, क्योंकि ये परमेश्वर का जीता वचन है। ये परमेश्वर की पवित्र आत्मा की प्रेरणा के द्वारा लिखा गया वचन है, परमेश्वर की आत्मा के द्वारा लिखा गया वचन है ये। ये कुछ कुछ व्यक्तियों के द्वारा नहीं। अगर आप इसको ध्यान से देखें, इसको पढ़ें, तो शुरू से लेके अंत तक यूं लगता है, आप उत्पत्ति से लेके जब पढ़ते हैं प्रकाशित वाक्य तक, ऐसा लगता है कि किसी एक व्यक्ति ने ही लिखा है, लेकिन कुछ अलग-अलग व्यक्तियों ने अलग-अलग पुस्तकों को यहाँ पर लिखा है और फिर उसके बाद में इसको एक पुस्तक बनाया गया जहाँ पे छियासठ किताबें हैं।
सिक्सटी सिक्स किताबें इस एक Bible में हैं और वो अलग अलग व्यक्तियों द्वारा लिखी गई हैं, लेकिन जब आप इसको पढ़ते हो तो लगता है कि एक ही व्यक्ति ने वहाँ पे लिखा है। वो एक व्यक्ति ने ही लिखा है, वो पवित्र आत्मा ने ही सबके जी, सबके मनों में वो प्रेरणा दी है। अगर आज हमें कोई चीज़ दे दी जाए, एक टॉपिक दे दिया जाए और उसमें बोले कि आप, आप दस जने हो, दस जनों इस पर लिखो, तो हम लोग अलग अलग बात लिखेंगे, ठीक है ना। लेकिन पवित्र आत्मा की प्रेरणा के द्वारा, परमेश्वर की पवित्र आत्मा की प्रेरणा के द्वारा पूरा का पूरा वचन लिखा गया। मेरे प्रियो, मैं आपसे वायदा करती हूँ, आप इस पे मनन कीजिए, आप इसको पढ़िए, इसके वचन, एक एक वचन आपसे बात करेगा, क्योंकि ये जीवता वचन है। बिल्कुल अपन उसी किसान की तरह हैं जो हमारे पास में बहुमूल्य बहुमूल्य वस्तु जिसका कोई मूल्य ही नहीं है, बहुमूल्य वस्तु है वो। अगर आप समझते हो तो ये सिर्फ एक किताब मिलेगी आपको, लेकिन आप सच में आप इसको पढ़ो और जानोगे जब आपको मिलेगा इसमें एक बहुत बड़ा खजाना। इसका हर एक वचन बहुमूल्य है, वो आपके जीवन के लिए बहुमूल्य, वो आपके जीवन में परिवर्तन कर सकता है, आपके हृदय में परिवर्तन कर सकता है और एक जीवन को किस तरह से चलाना चाहिए वैसे चला सकता है। आप कभी भी वॉशिंग मशीन ले लो, कभी भी आप कोई भी चीज़ लेके आते हो तो उसके साथ में एक छोटी बुकलेट आती है और वो बुकलेट जो होती है जब उसको खोल के देखोगे तब आपको समझ में आएगा कि इसको कैसे यूज करना है, कहाँ पे कौन सा पिन लगाना है, इसको किस तरह से रखना है, इसका उसका पूरा ख्याल कैसे रखना है, लॉन्ग टाइम अगर इसको चलाना है तो इसको अपन कैसे इसको यूज कर सकते हैं, इसका कौन सा वायर कहाँ से इसको जॉइंट करना, वो सारी बातें उसमें लिखी हुई होती हैं। उसी तरह से हमारा जो जीवन है, हमारे जीवन की बुकलेट जो है ना, ये Pavitra Shastra है। इस Pavitra Shastra को पढ़कर हम अपने जीवन को बहुत अच्छी रीति से आगे बढ़ा सकते हैं। अपने जीवन को कैसे हमें चलना है वो हमें बत, ये Bible जो है हमें बताती है। तो इन सारी बातों के साथ मैं आपसे एक विनती करती हूँ कि आज से आप वचन का मनन करना, वचन को पढ़ना, फिर वचन को सुनना और सुन के उसको ग्रहण करना, उस पर मनन करते रहना और उस पर चलना, है ना। ये कुछ बातें हैं। वचन को पढ़ना, है ना, वचन को सुनना, वचन पर मनन करना, है ना, और फिर उसको थाम कर उस वचन में चलना। दिन के मैं ये नहीं बोलती हूँ कि आप बहुत सारा पढ़ो, अगर आप एक वचन भी पढ़ते हो तो उस वचन को दिन भर मनन करके उस पर चलिए, आपके जीवन में आशीष होगी। सच में परमेश्वर की आशीष और परमेश्वर की बरकत आपके जीवन में आप देखने पाओगे। आपका जीवन जिस दिन से आप निर्णय करोगे ना कि जो खजाना मेरे पास है उस खजाने का मुझे इस्तेमाल करना है, उसको मुझे पढ़ना है, उसको मेरे जीवन में मुझे लागू करना है, उस दिन क्या उस दिन आपको आपको खुद महसूस होगा कि आपका जीवन में परिवर्तन आ रहा है। ना आए ना मेरे प्रियो तो आप मुझे बोल सकते हो। मैं मेरे प्रभु में पूरे विश्वास से बोलती हूँ, आपके जीवन में परमे, परमेश्वर जो है वो कार्य करेगा। तो इन सब बातों के साथ और इस कहानी को एक एक यहाँ पे एक विराम देने के बाद मैं आपसे विनती करती हूँ, आप ज़रूर इस इस Bible को पढ़ना शुरुआत कीजिए। अगर नहीं अभी तक शुरुआत किया तो ज़रूर कीजिए, मनन कीजिए, सुनिए और परमेश्वर में आगे बढ़ते जाइए, क्योंकि परमेश्वर का आगमन बहुत नज़दीक है। जय मसीह की।